दोस्तों, बैसाख मास की शुक्ल पक्ष की तिथिया को अक्षय तृतीया का पर्व मनाया जाता है। इसे आखा तीज और धनतीज के नाम से भी जाना जाता है। अक्षय तृतीया को पापों का नाश करने वाली और सुख समृद्धि प्रदान करने वाली तिथि कहा जाता है। यह दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को समर्पित होता है। इस दिन भगवान विष्णु maa laxmi जी की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और सौभाग्य के द्वार खुल जाते हैं। दोस्तों, भगवान विष्णु maa laxmi जी को प्रसन्न करने का सबसे आसान उपाय है तुलसी जी का पूजन करना। आज हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अक्षय तृतीया की रात को तुलसी जी के पास रखने से घर में धन संबंधी जो समस्या चल रही होती है वह भगवान विष्णु maa laxmi जी की कृपा से दूर हो जाती हैं। घर में धन की कोई कमी नहीं रहती और धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं। अचानक से ही धन का बहुत ज्यादा लाभ होता है। दोस्तों, इस बार अक्षय तृतीया पर पूरे 700 साल बाद ग्रह नक्षत्रों के अद्भुत संयोग बनने से यह और खास हो गई है। इन अद्भुत संयोग के चलते इस अक्षय तृतीया पर किए गए दान, पुण्य और पूजन कई गुना अधिक पुण्य फलदायी होंगे। अक्षय तृतीया पर दान करने का विशेष महत्व होता है। कहते हैं अक्षय तृतीया पर किया गया दान कई गुना होकर वापस तो मिलता ही है, साथ ही इससे जो पुण्य प्राप्त होता है वह भी अक्षय रहता है, यानी कि उसका कभी भी क्षय नहीं होता। अक्षय तृतीया पर सामर्थ्य के अनुसार अन्नदान, वस्त्र दान, स्वर्ण दान इत्यादि करना चाहिए। अक्षय तृतीया पर जल से भरे हुए कलश का दान करना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। इस दिन अगर आप किसी कारणवश दान ना कर सकें, जैसे कि आपके घर में कोई समस्या है या महिलाओं को पीरियड है और दान नहीं कर सकते, तो दान की वस्तु या तो आप अपने घर में लाकर भगवान जी के सामने रख दें या फिर दान के लिए रुपए निकाल कर रख दें और फिर बाद में इन रुपयों से आप किसी जरूरतमंद व्यक्ति को इन वस्तुओं का दान करें। दान के साथ ही अक्षय तृतीया के इस अद्भुत संयोग पर तुलसी जी के पास यह एक चीज रखने से गरीबी और दरिद्रता का नाश होता है और घर में धन धान्य की बरसात होती है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने अगर इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इसे लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, अक्षय तृतीया पर स्नान अवश्य करें। हो सके तो स्नान के जल में गंगा जल मिलाकर उससे स्नान करें।
और स्नान करते समय हर हर गंगे का जाप करें। ऐसा करने से पापों का नाश होता है। अक्षय तृतीया के दिन स्नान करने के बाद स्वच्छ पीले या लाल रंग के वस्त्र धारण करें। फिर भगवान विष्णु maa laxmi जी का पूजन करें। यथाशक्ति मन ही मन आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र या फिर जय maa laxmi जय maa laxmi का अक्षय तृतीया के दिन जाप अवश्य करें। अक्षय तृतीया पर संध्या काल या रात्रि के समय आप तुलसी जी का पूजन अवश्य करें। तुलसी जी का पूजन करने के लिए एक घी का दीपक तैयार करें और इस दीपक को आप तुलसी जी के पास रखकर जलाएं और दीपक के साथ एक सुगंधित धूपबत्ती भी आप तुलसी जी के पास रखकर जलाएं। अब आप एक कौड़ी लें। जी हाँ दोस्तों, वही कौड़ी जो maa laxmi के पूजन में इस्तेमाल की जाती है। अधिकतर सभी लोग दीपावली पर अपने घर कौड़ी लाते हैं। आपके घर में जो पूजा की पहले की कौड़ी रखी हो, आप उनमें से भी कोई एक कौड़ी ले सकते हैं या फिर आप मार्केट से एक कौड़ी ले आएं। लाल, चितकबरी, सफेद, पीली कोई सी भी कौड़ी आप ले सकते हैं, लेकिन आपको इतना ध्यान रखना है कि कौड़ी चुटकी हुई ना हो, टूटी हुई ना हो, कौड़ी में छेद ना हो। कौड़ी लेने के बाद अब इस कौड़ी को आप शुद्ध जल से साफ कर लें। अगर गंगा जल है तो गंगा जल से आप इस कौड़ी को साफ करें। कौड़ी को शुद्ध करने के बाद अब आप इस कौड़ी को maa laxmi का स्मरण करते हुए दीपक में डाल दें। दोस्तों, आपको यह भी ध्यान रखना है कि दीपक में जो लेटी हुई बाती होती है, जो बाती पूरी जलती नहीं है, आपको दीपक में वैसी ही बाती लगानी है, क्योंकि यह कौड़ी आपको दीपक में डालनी है। अगर आप खड़ी बाती लगाएंगे तो उससे कौड़ी भी बाती के संग जल सकती है, तो इसलिए लेटी हुई बाती आप दीपक में लगाएं जिससे आपकी कौड़ी जले ना। कौड़ी दीपक में डालने के बाद अब आप हाथ जोड़कर भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रणाम करें और तुलसी माता को प्रणाम करें। अब आप भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ग्यारह बार जाप करें। मंत्र का ग्यारह बार जाप करने के बाद अब आप थोड़ी देर आंख बंद करके जय maa laxmi जय maa laxmi का जाप करें। अब आप भगवान विष्णु, maa laxmi जी और तुलसी माँ को प्रणाम कर अपनी धन संबंधी समस्या को दूर करने की प्रार्थना करें। सभी कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद आप दीपक को इसी प्रकार माँ तुलसी जी के पास रखा रहने दें। अब दोस्तों, अक्षय तृतीया के अगले दिन स्नान आदि करने के बाद आप तुलसी जी के पास जाएं और तुलसी जी के पास दीपक में जो कौड़ी है उसे आप उठा लें और उस कौड़ी को आप तुलसी जी के पास ही मिट्टी खोदकर उसके अंदर दबा दें। अगर दोस्तों आपके घर तुलसी जी नहीं है, आप किसी और के घर इस तरह पूजन कर रहे हैं या फिर किसी मंदिर में पूजन कर रहे हैं या आप किसी रिश्तेदारी में रह रहे हैं और आप वहां पर इस तरह पूजन कर रहे हैं, तो आप तुलसी जी के पास से थोड़ी सी मिट्टी और इस कौड़ी को उठा लें और मिट्टी के साथ इस कौड़ी को एक लाल रंग के कपड़े में बांध लें और अपने घर में, मंदिर में इसे साफ स्थान पर रख दें। दोस्तों, अगर आपके घर पर कोई पौधा हो, कांटेदार पौधा ना हो, कोई भी और तरह का पौधा हो, तो आप इस कौड़ी को तुलसी जी की मिट्टी के साथ उस पौधे के पास गाड़ दें। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया ये बहुत ही असरकारक उपाय है। माना जाता है इस उपाय को करने से अपार धन की प्राप्ति होती है, अचानक से ही धन का लाभ होता है और धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं। इस उपाय को करने से भगवान विष्णु maa laxmi जी की कृपा प्राप्त होती है। धन संबंधी समस्या तो दूर होती ही है, साथ ही कष्टों से भी छुटकारा मिलता है। दोस्तों, अक्षय तृतीया का दिन भगवान विष्णु maa laxmi जी की कृपा प्राप्त करने के साथ साथ पितरों की आत्मा की शांति और पितरों की मुक्ति के लिए भी बहुत ही खास दिन माना जाता है। माना जाता है अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर पितरों के निमित्त वस्त्र, अन्न आदि का दान करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है और पितरों की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, अक्षय तृतीया पर पितरों की आत्मा की शांति के लिए गीता के साथ में अध्याय का पाठ करना भी बहुत शुभ माना जाता है। माना जाता है गीता के साथ में अध्याय का पाठ कर इस पाठ के पुण्य को पितरों को दान करने से पितरों को मुक्ति मिलती है। पाठ के पुण्य को पितरों को दान करने के लिए भगवान विष्णु maa laxmi जी के सामने शुद्ध घी का दिया जलाकर वहां एक जल का पात्र रखकर आप भगवान विष्णु maa laxmi जी के सामने बैठकर उच्च स्वर में गीता के साथ में अध्याय का पाठ करें। पाठ करने के बाद जल के पात्र में से अपने दाहिने हाथ में थोड़ा सा जल लेकर भगवान विष्णु maa laxmi जी को साक्षी मान उनसे प्रार्थना करें कि यह गीता के साथ में अध्याय का जो भी पुण्य है यह मैं अपने पितरों को दान कर रहा हूँ या कर रही हूँ। गीता के साथ में अध्याय के पुण्य से मेरे पितरों की आत्मा को शांति मिले और उन्हें मुक्ति प्राप्त हो। फिर आपको हाथ में से जल जमीन पर छोड़ देना है। दोस्तों, इस तरह पितरों को गीता के साथ में अध्याय के पाठ का पुण्य फल दान करने से पितरों को मुक्ति मिलती है। आज के दिन भगवान विष्णु जी पर अक्षत चढ़ाने से भी पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। दोस्तों, कुछ बातों का अक्षय तृतीया पर विशेष ध्यान रखना चाहिए। तुलसी जी का पूजन करते समय जूते चप्पल ना पहने और रात्रि के समय तुलसी जी का स्पर्श भी ना करें। बिना स्नान किए भी तुलसी जी का स्पर्श ना करें और ना ही पत्ते तोड़ें। अक्षय तृतीया का अगर आपने व्रत रखा है तो आज के दिन किसी भी प्रकार के नमक का सेवन ना करें। व्रत नहीं भी रखा है तो भी कोई भी तामसिक चीजों का सेवन ना करें। किसी भी जीव को कष्ट ना पहुंचाएं।
गाली गलौज, लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद से इस दिन दूर रहें। कोई भी गलत कार्य ना करें, क्योंकि अक्षय तृतीया पर किए गए पुण्य कर्म जैसे अक्षय रहते हैं, वैसे ही इस दिन किए गए गलत कार्य का पाप भी सदैव अक्षय रहता है, वह भी जन्मों तक भुगतना पड़ता है। इसलिए इन बातों का विशेष ध्यान रखें। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.